ब्लॉक कांग्रेस यूथ अध्यक्ष कर्ण पठानिया, पूर्व ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष रिपन राणा, पूर्व सेवादल ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष विवेक राणा, महासचिव शाहपुर ब्लॉक कांग्रेस ने शाहपुर बाजार, शाहपुर पुलिस थाना, शाहपुर विश्राम गृह और एसडीएम परिसर में कोरोना वायरस के बचाव के लिए सैनिटाइजर का छिड़काव किया। प्रदेश महासचिव केवल सिंह पठानिया ने कहा कि जब से कोरोना वायरस की महामारी फैली है, तब से कांग्रेस पार्टी प्रदेश सरकार के साथ खड़ी है और सरकार के दिशा निर्देशों का पालन कर रही है। कांग्रेस ने हर बूथ पर आपदा प्रबंधन कमेटियाँ गठित करके जनता के राहत कार्यों में जुटी हैं। पठानिया ने कहा कि सबसे पहले प्रदेश में विधानसभा शाहपुर हलके में कोरोना वायरस के दो केस निकले थे, लेकिन आज खुशी हो रही है कि प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की पूरी टीम के सहयोग से दोनों ने कोरोना वायरस जैसी खतरनाक बीमारी को हराकर घर पहुँचे हैं। उनको पठानिया ने मुबारकबाद दी। पठानिया ने कहा कि कांग्रेस पार्टी शाहपुर में बिना भेदभाव और राजनीतिक लड़ाई को एक तरफ रखकर सरकार के साथ खड़ी है और कांग्रेस पार्टी कार्य में जुटी है। पठानिया ने कहा कि शाहपुर में कांग्रेस आपदा प्रबंधन कमेटियों ने अपने अपने क्षेत्रों में सैनिटाइजर का छिड़काव करके जनता तक मास्क भी पहुंचाए। महिला कांग्रेस और महिला मंडलों का भी धन्यवाद किया, जिन्होंने इस संकट की घड़ी में खुद घर बैठकर मास्क बनाने शुरू किए और मास्क की कमी को पूरा करने की कोशिश की। जो कार्य सरकार को करने चाहिए थे, वो काम शाहपुर में कांग्रेस पार्टी ने करने के प्रयास किए और कामयाब भी रहे। पठानिया ने कहा कि प्रदेश सरकार ने अच्छा निर्णय लिया कि हर व्यक्ति मास्क पहने और अनिवार्य कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ सरकार हर व्यक्ति को मास्क देने में असमर्थ रही, जिससे जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, डर से घर से निकलना पड़ रहा है। आज भी कई लोग मास्क को तरस रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने जनता तक मास्क पहुँचाने का कार्य किया और कर रही है। पठानिया ने प्रदेश सरकार से अपील की है कि प्रदेश सरकार को इस महामारी से निपटने के लिए प्रदेश कांग्रेस कमेटी, प्रदेश की जनता, सामाजिक संगठनों और कर्मचारियों, व्यापारियों, कुछ एक बच्चों, महिलाओं ने जो धनराशि दी है, उस धनराशि को स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाने में खर्च किया जाए, उसी से जनता को मास्क उपलब्ध करवाएँ। इस वक्त सबसे पहला कार्य स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाने का काम करना चाहिए और प्रदेश के किसानों, खासकर जिला कांगड़ा के किसानों को इस वक्त प्रदेश सरकार गेहूँ की फसल को किसानों से समर्थ मूल्य देकर खुद उठाए, जिससे किसानों को अपनी फसल का सही दाम मिले। सरकार को फसल लेने के लिए अनाज केंद्र स्थापित करे, वहाँ पर किसान अपनी फसल बेच सके। पठानिया ने इस संकट की घड़ी में कोरोना वायरस जैसी महामारी से लड़ने के लिए प्रदेश के प्रशासन, स्वास्थ्य विभाग, पुलिस, आंगनवाड़ी, आशा वर्कर और प्रदेश की जनता का सहयोग देने के लिए तहे दिल से बहुत धन्यवाद किया।
ये थी रैत से अंशुल दीक्षित की रिपोर्ट।